नमस्कार दोस्तो मैं आप सभी का चीरपर दोस्तो वस्थीत थूँ। दोस्तो आप सभी की सिवा में कुछ एक मुहत्तो पून जानकारियों को ले करके। जिहां दोस्तों आज का हमारा टोपिक है फेस को साइनेवल बनाने के लिए और स्कीन को हेल्दी बनाने के लिए घरेलू नुस्खे के बारे में दोस्तों इस घरेलू नुस्खे के द्वारा आप अपने स्कीन को हेल्दी बना सकते हैं दोस्तों इसके लिए जिन चीजों की आ दूम शिद्रों को बंद करने में मदद करता है और हल्दी स्कीन के कलर को निखारने में मदद करती है दोस्तों इन तीनों का आपको मिश्रन बनाना है आप दही ले लिजे तीन से चार चमच उसमें आधाने इंबू कटा हुआ डाल दीजिए फिर उसमें हल्दी मिक्स कर क्लिंजिंग कीजिए आप फेस की कलींजिंग कीसे करना है अनर देयान रखे तोड़ी देर बाद पसी न हो जाएंगो स्वैटियगी इस के बाद उस तॉलीय से उसको पोच दे, इसके बाद इस face pack को face पर लगा लिए थोड़ी देर रहने दे आप, इससे क्या होगा आपकी skin जो है वो glowing हो जाएगी दोस्तों, skin जो है आपकी cousrin रहेगी दोस्तों, आपकी skin healthy रहेगी और जब skin healthy रहेगी तो glowing दिखती है, आपके छेहरे पर चमक लगती है वैसे दही सिर्फ स्वास्त के लिए ही नहीं बलकि शरीर के स्वंदारिय के लिए भी बहुत उपयोगी होती है दोस्तों चेहरे पर दाने और मुहासे हो तो खटे दही का लेप चेहरे पर लगाईए कुछ देर बाद सुखने पर धो डालिए दो तीन दिनों में ही दाने मुहासे दूर हो जाएंगे और चेहरा चमक उठेगा दोस्तों आप चाहें तो ज़्यादा बेहतर परिणाम के लिए इसमें निम्बू भी मिला सकते हैं दही तो अचा के लिए एक भरदान की तरह है दही लगाकर 15 मिनट बाद ठंडे पाने से दोलें इससे चेहरे पर दूध जैसा गोरापन होगा यानि कि आपकी चेहरा गोरापन कहने से हमारा मतलब होता है दोस्तों कि आपकी स्कीन हेल्दी हो जाएगी और हमारा कलर कैसा भी हो वह मैटर नहीं करता है मैटर करता है कि हमारी स्कीन जो है वह ग्लोविंग हो और हेल्दी हो जब हमारी स्कीन हेल्दी और ग्लोविंग होगी दोस्तों तो खुद बखुद खुबसूरत लगती है देखने में तो यह था आज का हमारा देशी नुस्खा दोस्तों आप सभ पाए जाते हैं जो इसकीन को हेल्दी बनाती है निम्बू तो आपकी स्कीन को साफ करेगा हल्दी जो है वो उसमें गोरापनी या निकि थोड़ा चमक लाता है लाइट लाता है एंटी फंगल और एंटी बैक्तिरियल गुन हल्दी में पाए जाते हैं तो इस वज़य से इसकी इसे जुड़ेंगे कुछे कोहर महतो पून जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों